जांजगीर चांपा के अकलतरा विधानसभा क्षेत्र के 19 गाँवों के किसानों की जमीन गेल इंडिया कंपनी द्वारा अधिग्रहित की गई है। किसानों को मुआवजा दिए जाने के संबंध में बातचीत के लिए पोड़ी दल्हा गाँव में अकलतरा विधायक राघवेंद्र सिंह और तहसीलदार के साथ एक बैठक हुई। किसानों का आरोप है कि उन्हें मुआवजा नहीं दिया गया है और वे एकजुट होकर कंपनी को आगे काम नहीं करने देंगे।
डीएम का एसडीएम सर के पास हम लोग दो महीने पहले शिकायत भी मांग पत्र दे दिए हैं शिकायत के माध्यम से और उचित मुआवजा हमें दिया जाए, गाइडलाइन के चार गुना दी जाए, क्योंकि सरकार जो रोड बन रही है फोर लेन सिक्स लेन उसमें तो चार गुना दे रही है ना, तो हमारा भी तो ज़मीन ले रहा है ना सरकार भैया, फ्री में तो हम देंगे नहीं सरकार को। वैसे उपयोग ये भी केंद्र सरकार की योजना है। ऊपर से पेड़ का कोई प्रकार के मुआवजा नहीं दिया जा रहा है, किसानों को बुलाया भी नहीं गया है सर्वे में, एकदम गलत प्रकार से अनियमितता की गई है सर्वे में, गलत ढंग से चोरी छुप के तो लोग सर्वे किए हैं।
अब हम सब किसान संगठित हो चुके हैं। अब इनकी दादागिरी हम और नहीं बर्दाश्त करेंगे। जब तक हम किसानों को हमारी ज़मीनों का उचित मुआवजा नहीं मिल जाएगा, तब तक हम इनको खेत में घुसने नहीं देंगे, चाहे जो हो जाए।
इस मामले में अकलतरा तहसीलदार कृष्ण कुमार जायसवाल ने कहा कि राजस्व अमला किसानों से उनकी अधिग्रहित जमीन के बारे में जानकारी इकट्ठा कर रहा है और इसके बाद आगे कार्रवाई की जाएगी।
विधायक महोदय थे और तब तक गेल इंडिया के अधिकारी उपस्थित नहीं थे तो पूरी नहीं हो पाई, विधायक महोदय चले गए। और जो उनकी शिकायत है तो फसल कटने के बाद हम अपने पटवारी की टीम, पटवारी आर की टीम भेजकर उसका सत्यापन कराएँगे।
वहीं अकलतरा विधायक राघवेंद्र सिंह ने कहा कि इस मामले की जाँच दोबारा शुरू की गई है, लेकिन राजस्व अमले के पास प्रभावित किसानों की जानकारी नहीं है।
उनके पटवारी द्वारा ही बताया गया समस्त गाँव के कि उनके पास किसी भी तरह का रिकॉर्ड नहीं है, किसी भी किसान की उनके पास लिस्ट नहीं है, कितने किसानों का मुआवजा अप्राप्त है इसकी उनकी कोई जानकारी नहीं है। और विधानसभा में ये ध्यानाकर्षण में जवाब आया था कि जुलाई में कि 200 से ऊपर लोगों का मुआवजा अभी तक मिला नहीं है।
गौरतलब है कि गेल इंडिया कंपनी द्वारा मुंबई नागपुर से छत्तीसगढ़ होती हुई गैस पाइपलाइन बिछाई जा रही है। इसके लिए अकलतरा क्षेत्र के 19 गाँवों के किसानों की जमीनें ले ली गई हैं। और इसी के साथ ही।